भारतीय रिजर्व बैंक ने दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के बाद जारी दो हज़ार रुपए के नोट को वापस लेने का ऐलान किया है। तीस सितंबर तक दो हज़ार का नोट लीगल टेंडर रहेगा। बैंक से नोट एक्सचेंज कराने के लिए तीस सितंबर तक का समय दिया गया है। आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नोटबंदी का ऐलान किया था। छह साल बाद आर बी आई ने दो हज़ार के नोट बंद करने का ऐलान किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने क्यों खुद नोटबंदी का ऐलान करने से किया परहेज, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यह घोषणा करने क्यों नहीं आए कि भारतीय रिजर्व बैंक ने दो हज़ार रुपए के नोट को वापस लेने का फैसला लिया है। इस मुद्दे पर जोरदार बहस हो रही है। सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह की रात को नरेंद्र मोदी ने पाँच सौ रुपए और और एक हज़ार रुपए की नोटों को बंद करने और नए डिजाइन और आकार के पाँच सौ रुपए और दो हज़ार रुपए के नए नोट जारी करने की घोषणा की। अब रिजर्व बैंक ने सामान्य घोषणा की तरह दो हज़ार रुपए के नोटों की नोटबंदी पर रोक लगाने का ऐलान किया है। विश्लेषकों के अनुसार नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार सोलह में जब पहली बार नोटबंदी की घोषणा की थी तो उन्होंने ऐतिहासिक घोषणा की थी। ऐसी तस्वीर बनाई गई थी कि इस घोषणा से देश की अर्थव्यवस्था में बदलाव आएगा और काला धन खत्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, उल्टा लोग भ्रमित हो गए। लोग अभी परेशान है, तो इसका असर अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में दिखेगा, इसलिए मोदी ने क्रेडिट लेने से परहेज किया है। Bureau report, G S T V.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन को लेकर जापान के हिरोशिमा में के दौरे पर है। इसी बीच शनिवार को हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन से इतर पीएम मोदी और यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के बीच द्विपक्षीय वार्ता हुई। पीएम नरेंद्र मोदी और यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जापान में मिले। दोनों नेताओं पहले कई बार फोन पर बात कर चुके हैं। किन मुद्दों पर हुई क्या बात, देखते रिपोर्ट अंदर की बात में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन को लेकर जापान के हिरोशिमा के दौरे पर है। इसी बीच शनिवार को हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन से पीएम मोदी और यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के बीच त्रिपक्षीय वार्ता हुई। इसी दौरान पीएम मोदी ने रूस यूक्रेन युद्ध पर ज़ेलेंस्की से कहा कि यह हमारे लिए मानवीय मूल्यों का मुद्दा है। इसके समाधान के लिए भारत और निजी रूप से हमसे जो कुछ हो सकता है वे हम अवश्य करेंगे। दोनों नेताओं के बीच पिछले साल फरवरी में शुरू हुई रूस यूक्रेन लड़ाई के बाद पहली मुलाकात है। रिपोर्ट के मुताबिक पीएम मोदी और यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की के बीच मुलाकात दोनों देशों के वरिष्ठ राजनयिकों के बीच कई बैठकों के बाद हुई है। बता दें कि यूक्रेन की प्रथम उप विदेश मंत्री एमिन जापरोवा ने पिछले महीने ही भारत का दौरा किया था। यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की भी जी सेवन शिखर बैठक में हिस्सा लेने के लिए जापान के निमंत्रण पर आए हुए हैं, जो इस शक्तिशाली समूह की अभी अध्यक्षता कर रहे हैं। यूक्रेन के राष्ट्रीय सुरक्षा और रक्षा परिषद के सचिव ओलेक्सी डैनिलोव ने कहा है कि ज़ेलेंस्की शिखर सम्मेलन में हिस्सा ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि वहां महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय, ऐसे में वहां अपने हितों की रक्षा के लिए उनकी मौजूदगी जरूरी होगी। Bureau report, G S T V.
बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी कर्नाटक में नए कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में मौजूद नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपना प्रतिनिधि भेजकर फिर से कांग्रेस की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। ममता बनर्जी ने क्या दिया कांग्रेस को संकेत, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी कर्नाटक में नई कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में मौजूद नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपना प्रतिनिधि भेजकर फिर से कांग्रेस की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। ममता बनर्जी स्वयं पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण उपस्थित नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपनी जगह पार्टी सांसद काकोली घोष को बेंगलुरु भेजा। तृणमूल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता काकोली घोष ने गुलदस्ता देकर ममता जी की ओर से सिद्धारमैया और शिवकुमार को बधाई दी। राजनीतिक विश्लेषकों के मुताबिक अधीर रंजन चौधरी ने ममता के खिलाफ अपमानजनक बयान दिया था। कर्नाटक की जीत के बाद ममता ने नरम रुख अपनाने के लिए कांग्रेस पर भी निशाना साधा। ममता ने इन बयानों को नजरअंदाज करते हुए एक बार फिर साफ संकेत दे दिया है कि वह कांग्रेस के साथ हाथ मिलाने को तैयार है। अधीर समेत नेताओं को नजरअंदाज कर अगर कांग्रेस इसे सकारात्मक रूप से लेती है तो वह ममता के सहारे फिर से पश्चिम बंगाल में अपना प्रभाव जमा सकती है। Bureau report, G S T V.
अगर आप बैंक में दो हज़ार रुपए का नोट जमा कराने जा रहे हैं और ये नोट फेक या नकली निकल जाए तो आपको कानूनी कार्यवाही से गुजरना पड़ सकता है। देखते रिपोर्ट अंदर की बात में।
भारतीय रिजर्व बैंक ने दो हज़ार रुपए के नोट को चलन से बाहर लेने का फैसला किया है। केंद्रीय बैंक ने अभी बैंकों को दो हज़ार रुपए के नोट को जारी नहीं करने का आदेश दिया है। लोगों को बैंक में दो हज़ार रुपए के नोट जमा कराने के लिए चार महीने का वक्त दिया गया है। तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक इन नोटों को वापस ले लिया जाएगा। अगर आपके भी पास दो हज़ार रुपए का नोट है तो आपको तेईस मई दो हज़ार तेईस तक आप इसे जमा कराना शुरू कर सकते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है कि अगर दो हज़ार रुपए का नोट जमा कराते वक्त ये फेक या नकली निकल जाता है तो क्या होगा? क्या आप पर कोई कानूनी कार्यवाही की जाएगी? भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से बैंकों को कहा गया है कि सभी नोटों की जांच की जाए। सटीकता और वास्तविकता के लिए नोट सार्टिंग मशीनों के माध्यम से तुरंत शार्ट की जाएगी। आर बी आई ने कहा है कि नकली नोटों की जांच तीन अप्रैल दो हज़ार तेईस को जारी मास्टर इंस्ट्रक्शन का फॉलो किया जाएगा। काउंटर पर दिए गए नोटों को मशीनों के माध्यम से जांच की जाएगी। अगर कोई नोट नकली मिलता है तो उसका पैसा ग्राहक को नहीं दिया जाएगा। इस नकली नोट पर फेक करेंसी का मुहर लगेगा और तुरंत जब्त कर लिया जाएगा। Bureau report, G S T V.
Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक गुरुवार को दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के नतीजों की भविष्यवाणी करते दिखाई दिए। मौका था पूरी हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस की लॉन्चिंग और पूरी कटक रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास परियोजना के शिलान्यास का। पटनायक ने क्या की भविष्यवाणी, देखते रिपोर्ट अंदर की बात में।
Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के बयान से बीजेपी खुश है। पटनायक ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले तीन से दो साल में पुरी में एक हवाई अड्डे का उद्घाटन करेंगे। कार्यक्रम में पटनायक के इस बयान की चर्चा हुई जिसमें मोदी ने पुरी हावड़ा वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई थी। इसको बीजेपी नेतृत्व दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के नतीजों की भविष्यवाणी मान रहा है। बीजेपी का कहना है कि पटनायक ने भविष्यवाणी की है कि दो हज़ार चौबीस में जीतकर मोदी दोबारा प्रधानमंत्री बनेंगे। नवीन पटनायक को बीजेपी विरोधी मोर्चे में लाकर नीतीश कुमार और ममता बनर्जी विपक्षी एकता की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी का कहना है कि यह इस बात का सबूत है कि पटनायक विपक्षी एकता में विश्वास नहीं रखते। बीजेडी का कहना है कि पटनायक ने राजनीतिक शिष्टाचार दिखाकर ऐसा किया है, लेकिन बीजेपी इसे राजनीतिक रंग दे रही है। पटनायक ने यह बात को देश के प्रधानमंत्री के संदर्भ में कही है, न कि मोदी के संदर्भ में, व्यक्तिगत रूप से मोदी के संदर्भ में नहीं। Bureau report, G S T V.